पढ़ाने के नियम एक पार्ट की रचना इस विडियो में हम एक पार्ट की रचना के बारे में जानेंगे यह भी जानेंगे कि एक पार्ट के कितने भाग होते हैं हर भाग क्या काम करता है और हर भाग पर कितना समय लगता है आईए शुरू करते हैं हर पाट के तीन भाग है एक पाट के तीन भागों के कार इस प्रकार है पहला भाग परिच्य है दूसरे भाग में नई सूचनाई है और तीसरे भाग में परखना है पाट के तीन भागों पर समय का वितरन इस प्रकार किया गया है परिच्य पर पूरे पाट का पाच्वा भाग लगाया गया है नई सूचनापर तीन हिस्से समय तथा परखने पर पाच्वा हिस्सा समय आईए हम याद रखी जाने वाली मुख्य बातों पर विच्चार करते हैं प्रति एक पाट को तीन हिस्सों में बाटा गया है पहला भाग परिच्य पर है इस पर कुल समय का पाच्वा हिस्सा लगता है दूसरे भाग में नई सूचनाइं दी गई हैं इस पर तीन हिस्से समय लगता है और तीसरे भाग में परक्ना है इस पर बाकी बचा पाच्वा समय खर्च होता है